Hi everybody, welcome back to our channel The Basic Knowledge. इससे पहले हमने थर्टी क्वेश्चंस किए थे जो कि MODERN INDIA HISTORY से रिलेटेड थे। ओके, अब हम उसके बाद से पार्ट टू शुरू कर रहे हैं जहाँ पर थर्टी फर्स्ट से लेकर के सिक्सटी तक के क्वेश्चन करेंगे। ठीक है, ये टॉप थर्टी क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम में काफ़ी बार पूछे जा चुके हैं और पूछे जा रहे हैं। ठीक है, इसलिए हम इसका पह-, पहला वाला पार्ट अपलोड कर चुके हैं। अगर आपने नहीं देखा है तो आई बटन पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। ठीक है, इसके साथ में हमारा पॉलिटिक्स का भी सीरीज चला है, हर टॉपिक पर हम कर रहे हैं, करंट अफेयर्स पर भी। अगर आपने नहीं देखा है तो आप PLAYLIST विजिट करके सारे क्लासेस देख सकते हैं। ठीक है, आज का क्वेश्चन शुरू करते हैं। Who give the title of Mahatma to Mohandas Karamchand Gandhi? ठीक है, देखिए गांधी जी का जो नाम है ना वो मोहनदास करमचंद गांधी है। ठीक है, और उन्हें टाइटल दिया गया था महात्मा का, और ये महात्मा का टाइटल उनको रविंद्रनाथ टैगोर जी ने दिया था, याद रखिएगा। तो रविंद्रनाथ टैगोर हो गया सही। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है Punjab was annexed to the British Empire during the reign of which governor general? Okay, तो Lord Dalhousie. Okay, Punjab was extended to the British Empire during the reign of Lord Dalhousie. आगे बढ़ते हैं, डलहौसी के समय ही ये हुआ था। The English establish their first factory in India at which place? अंग्रेजों ने अपनी पहली फैक्ट्री कौन से प्लेस, कौन से स्थान में बनाई थी? तो उनका पहला फैक्ट्री गुजरात में लगाया गया था, याद रखिएगा, बहुत बार ये एग्जाम में पूछा जा चुका है। सूरत गुजरात, ओके, याद रखिएगा, गुजरात के सूरत में किया था उन्होंने, सबसे पहला फैक्ट्री अंग्रेजों ने लगाया था। थर्टी थ्री नंबर का क्वेश्चन है, name the national leader who wrote history of India on the wall of Andaman Cellular Jail. याद रखिएगा, अंडमान सेलुलर जेल में, ठीक है, उसकी दीवारों पर, अंडमान सेलुलर जेल की दीवारों पर किसने हिस्ट्री लिखा था, इंडिया की हिस्ट्री को लिखा था? तो वीर सावरकर जी ने लिखा है, याद रखिएगा, Veer Savar Savarkar, okay, wrote history of India on the walls of Andaman Cellular Jail. और कहाँ पर लिखे थे वो ये भी याद रखिएगा, अंडमान सेलुलर जेल पर उन्होंने लिखा था इंडिया की हिस्ट्री को। ठीक है, किसने लिखा था? वीर सावरकर जी ने। Okay, next question, what was the original name of Swami Dayanand Saraswati? ठीक है, आर्य समाज इन्होंने निकाला था। ठीक है, और स्वामी दयानंद सरस्वती जी का जो है ओरिजिनल नेम क्या है? तो उनका ओरिजिनल नाम था मूल शंकर। याद रखिएगा, बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, मूल शंकर जो है वो द-, स्वामी दयानंद सरस्वती जी का ओरिजिनल नेम था। ठीक है, पैंतीस नंबर का क्वेश्चन देखिए, Sardar Vallabh Bhai Patel was equated with, इसको मैं पार्ट वन में भी डिस्कस कर, कर चुकी हूँ इसको कि सरदार वल्लभ भाई पटेल जी हैं उनको बिस्मार्क कहा जाता है, उनको तुलना की गई है ऑटोवन बिस्मार्क के साथ, क्योंकि ऑटोवन बिस्मार्क ने जर्मनी को एकत्रित किया था, उसी तरह सरदार वल्लभ भाई पटेल ने जो जितने सारे प्रिंसली स्टेट्स थे इंडिया में वो सबको मिलाया था, इसलिए वो बिस्मार्क के नाम से परिचित हैं, बिस्मार्क भी कहा जाता है उनको। ठीक है, इसके पहले के क्लासेस अगर आप नहीं देखें तो आप आई बटन पर क्लिक कर सकते हैं, सारे आपको मिल जाएंगे। और फर्स्ट टाइम अगर आप हमारे चैनल पर हो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Who is generally known as the pioneer of local self government of modern India. देखिए MODERN INDIA में लोकल सेल्फ गवर्नमेंट जो है उसकी शुरुआत जो है लॉर्ड रिपन ने ही की थी, ये बहुत बार पूछा जा चुका है। ठीक है, Lord Ripon generally known as the pioneer of local self government of modern India. आगे बढ़ते हैं। Name the viceroy who prohibited sati pratha. ठीक है, सती प्रथा एक गलत प्रथा था जो कि पहले चला आ रहा था अंग्रेजों से पहले की स्थिति में अगर हस्बैंड की डेथ हो जाती है तो ज़बरदस्ती जो है पत्नी को आग में कूदना पड़ता था। ठीक है, तो ये सती प्रथा है और इसका जो खिलाफ तो इसको प्रोहिबिट सबसे पहले वाइसरॉय लॉर्ड बेंटिक ने किया था, याद रखिएगा लॉर्ड विलियम बेंटिक ने इसको प्रोहिबिट की थी। ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। आगे बढ़ेंगे। What is the ultimate goal of Mahatma Gandhi salt satyagraha. ठीक है, गांधी जी ने जो नमक सत्याग्रह चलाई थी, लवण सत्याग्रह, तो उसके लिए आ, उनका उसका मेन मेन गोल क्या था? ठीक है, तो उसका मकसद था पूर्ण स्वराज फॉर इंडिया, पूर्ण तरीके से संपूर्ण आज़ादी दिलाना इंडिया को, यही जो है मेन गोल था सल्ट सत्याग्रह का, याद रखिएगा। Next question, who was the founder of society called Abhinav Bharat. Okay, जो एक सोसाइटी था अभिनव भारत, उसके फाउंडर कौन है, किसने चलाई थी अभिनव भारत नामक सोसाइटी? क्लियर, तो उसके जो फाउंडर हैं विनायक दामोदर सावरकर, याद रखिएगा Vinayak Damodar Savarkar was the founder of the society called Abhinav Bharat. Next प्रश्न है, Satyashodhak Samaj was founded by whom? किसने सत्यशोधक समाज बनाई थी? ठीक है, तो इसको ज्योतिराव फुले ने बनाया था। बहुत बार ये रिपीट हो चुका है एग्जाम्स में, इसमें जितने भी क्वेश्चन लिए गए हैं वो बहुत बार एग्जाम में रिपीट हो चुके हैं। प्रीवियस ईयर के ही प्रश्न है, अगर आप प्रश्न को अच्छे से देखेंगे तो आप भी जान सकते हैं कि ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ही हैं जो बार बार पूछे जा रहे हैं। ठीक है, तो सत्यशोधक समाज जो है उसको ज्योतिराव फुले जी ने किया था। नेक्स्ट है, who raised the slogan Swaraj is my birth right and I shall have it. किसने ये बात कही थी, ये स्लोगन दी थी कि स्वराज जो है वो मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसको प्राप्त करके रहूंगा। याद रखिएगा, इसको कहे थे बाल गंगाधर तिलक जी ने, जिनका देहांत असहयोग आंदोलन के दौरान हो गया था। ठीक है, और यहाँ पर इनके नाम से एक पांठी बना था जिसको तिलक स्वराज फंड कहते हैं, और उसमें जितने सारे औरतें हैं वो फंड दिए थे, पैसे दिए थे और उसमें ज्वेलरीज भी दान किए थे ताकि आंदोलन को, मूवमेंट को और आगे लिया जा सके। याद रखिएगा, Swaraj is my birth right and I shall have it, ये बात बाल गंगाधर तिलक जी का था, ठीक है, उन्होंने ही ये स्लोगन दे रखा था। नेक्स्ट है the red shirt movement was led by, ठीक है, रेड शर्ट मूवमेंट को किसने, किसके लीडरशिप में हुआ था रेड शर्ट मूवमेंट? तो ये जो हैं फ्रंटियर गांधी हैं, खान अब्दुल गफ्फार खान, तो उन्हीं के ही लीडरशिप में हुआ था रेड शर्ट मूवमेंट। बहुत बार बहुत इंपॉर्टेंट भी है ये, याद रखिएगा। Red shirt movement Khan Abdul Ghaffar Khan ji के लीडरशिप में हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न है the government of India 1999 is also known as, जो भारत शासन आइन है 1999, उसको दूसरा, उसका दूसरा नाम क्या है वो पूछा गया है। तो इसका दूसरा नाम है मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म। याद रखिएगा ये दोनों पर्सन किए थे, एक तो मॉन्टेग हैं, दूसरे चेम्सफोर्ड हैं, इन्होंने किया था, इसलिए the government of India act 1999 को मॉन्टेग चेम्सफोर्ड रिफॉर्म भी कहा जाता है। ओके, और, और एक प्रश्न आपको ऐसा भी पूछ लेगा, 1909 यानी तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1909 को क्या कहते हैं, उसको कहते हैं मॉर्लो मिंटो रिफॉर्म, वो भी इंपॉर्टेंट है। Next question, who started the first English newspaper in India? India में सबसे पहला इंग्लिश न्यूज़पेपर को उसकी शुरुआत किसने की थी? ठीक है, पहले इंग्लिश न्यूज़पेपर की शुरुआत हुई थी जे ए हिके से। याद रखिएगा जे ए हिके ने सबसे पहले इंग्लिश न्यूज़पेपर की स्थापना की थी भारत में। नेक्स्ट प्रश्न है, who give the famous slogan do or die? किसने ये स्लोगान दिया था, करो या मरो? ठीक है, इसका स्लोगान दिया था महात्मा गांधी जी ने भारत छोड़ो आंदोलन में। ठीक है, क्विट इंडिया मूवमेंट में इन्होंने दिया था, क्विट इंडिया मूवमेंट में कि भारत छोड़ो, डू और डाई। आगे बढ़ते हैं, who designed the national flag of independent India? ठीक है, स्वाधीन भारत की जो नेशनल फ्लैग है ट्राई कलर, उसकी डिजाइन किसने प्रस्तुत की थी? तो पिंगली वेंकैया, याद रखिएगा पिंगली वेंकैया ने डिजाइन किया था नेशनल फ्लैग को इंडिपेंडेंट इंडिया के। आगे बढ़ते हैं, who represented India women in the second round table conference? ठीक है, सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में महिलाओं की तरफ से सरोजिनी नायडू जी थी, जो कि गांधी जी के साथ वहाँ प्रेजेंट थी। याद रखिएगा Sarojini Naidu. Next question, who is refer to as frontier Gandhi? सीमांत गांधी किनको कहा जाता है? ठीक है, जितने भी क्वेश्चन हैं सारे इंपॉर्टेंट हैं। फ्रंटियर गांधी कहा जा, जाता है खान अब्दुल गफ्फार खान जी को। फ्रेंड्स हम 500 क्वेश्चंस करेंगे जो कि हिस्ट्री से ऑल टॉपिक से हम कर रहे हैं, तो हिस्ट्री, पॉलिटिक्स, जितने भी ज्योग्राफी है, इंडिया का ज्योग्राफी, ODISHA ज्योग्राफी, जो जो है सभी हम कंप्लीट कर रहे हैं।
तो ये जितने सीरीज हैं, जितने पार्ट अपलोड किए जा रहे हैं, सारे इंपॉर्टेंट हैं और सारे अगर आप कंप्लीट कंप्लीटली देख लेते हैं तो आपके जितने भी एग्जाम हो रहे हैं उसमें अच्छी तरह से आप कर पाएंगे हर कोई एग्जाम में, ठीक है। तो फ्रंटियर गांधी कहा जाता है खान अब्दुल गफ्फार खान जी को, ठीक है। Next question, what was the main aim of Wahhabi movement? ठीक है, वहाबी मूवमेंट का जो मेन एम था वो था प्यूरिफाई इस्लाम। याद रखिएगा, प्यूरिफाई इस्लाम जो था वो मेन एम था वहाबी मूवमेंट का। इसमें इसलिए ऑप्शंस नहीं है क्योंकि बहुत जल्दी कवर हो जाएंगे आपके थर्टी क्वेश्चन, आपके टेन मिनट में कवर हो जा रहे हैं। अगर ऑप्शन होंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम भी लगता है, इसलिए ईजी होगा आपको बहुत जल्दी इसको प्रैक्टिस करने में या फिर बहुत जल्दी आप इसको देख पाएंगे, इसलिए हमने वन लाइनर फॉर्म में ही इसको लिया है, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप ज़रूर देखें इसको एंड तक। तो फिफ्टी नंबर का क्वेश्चन है, who was the only viceroy to be assassinated in India? एकमात्र ऐसे वाइसरॉय जिनकी हत्या हो गई थी इंडिया में। याद रखिएगा, एकमात्र ऐसे वाइसरॉय हैं जिनके कार्यकाल के दौरान ही उनकी हत्या कर दी गई थी, उनका नाम है लॉर्ड मेयो। इससे बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। लॉर्ड मेयो की हत्या हुई थी, वाइसरॉय थे वो। Next question, name the first Hindi newspaper of India. ठीक है, सबसे पहला हिंदी न्यूज़पेपर कौन सा है इंडिया का? तो वो न्यूज़पेपर है उदंत मर्तंत। याद रखिएगा, उदंत मर्तंत जो है वो हिंदी न्यूज़पेपर है सबसे पहला इंडिया का। बावनवा प्रश्न है, who was the founder of Brahma Samaj? देखें, आर्य समाज हमने पढ़ा, आर्य समाज के हैं स्वामी दयानंद सरस्वती जी और ब्रह्म समाज के हैं राजा राम मोहन रॉय। ठीक है, राजा राम मोहन रॉय ब्रह्म समाज के फाउंडर हैं। नेक्स्ट प्रश्न, when was Delhi declared as the capital of India? देखिए, पहले तो दिल्ली इंडिया का कैपिटल नहीं था और इसको कब डिक्लेयर किया गया एज कैपिटल ऑफ इंडिया? याद रखिएगा 1911 में, ठीक है, 1911 में दिल्ली को कैपिटल बनाया गया था इंडिया का। Okay, 54, first Satyagraha started from Champaran for opposing the cultivation of dash. देखिए, जो बिहार का चंपारण जिला है वहाँ पर ज़मीन में जो 20 में से तीन भाग जो है नील का उत्पादन करने के लिए लोगों को कहा जाता था, वहाँ की जनताओं को, इंडिगो को, ठीक है, इंडिगो मीन नील, ठीक है, और उसमें अंग्रेजों के ही निर्धारित दर में, रेट में उनको बेचना पड़ता था, ठीक है। फिर बाद में जब इसकी चाहिदा कम हो जाती है तो फिर वहाँ के लोग इसका रेट बढ़ा देते हैं अंग्रेज लोग, तो इस वजह से यहाँ पे हुआ था, नील को लेकर के हुआ था, ठीक है, इंडिगो को लेकर के चंपारण में बिहार के, ठीक है, तो इंडिगो हो गया इसका सही। 1919 में हुआ था जब वापस आए थे गांधी जी साउथ अफ्रीका से, ठीक है, वो 15 में आए, फिर एक साल तक वो बिल्कुल भी पॉलिटिक्स से दूर रहे, फिर साबरमती आश्रम बनाया, उसके बाद बाद ही ये हुआ था, 99 बोल रही हूँ, 1917 में, ठीक है, 1917 में हुआ था, याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं।
तो इंडिगो हो गया नील। फिफ्टी फाइववां प्रश्न है, who was the pioneer of Chipko movement? ठीक है, चिपको मूवमेंट किया गया था खास करके फॉरेस्ट को कंजर्व करने के लिए, ठीक है, और इसके जो पायनियर थे वो थे सुंदरलाल बहुगुणा। ये भी बहुत बार पूछा जा चुका है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सुंदरलाल बहुगुणा जो हैं वो पायनियर थे चिपको मूवमेंट के। आगे बढ़ेंगे, in which session of Congress demanded the Purna Swaraj? ठीक है, जो बहुत सारे सेशंस हुए हैं, अधिवेशन जिसे कहते हैं हम, कांग्रेस के, इंडियन नेशनल कांग्रेस के, तो किसमें ये बिल्कुल डिमांड किया गया कि हमें पूर्ण स्वराज चाहिए तो चाहिए, तो ये लाहौर वाले सेशन में किया गया था, याद रखिएगा, लाहौर सेशन में, ठीक है। Next question, name the book which was published by Gandhi ji during his stay in South Africa. देखिए वैसे तो बहुत सारी बुक हैं जो गांधी जी ने पब्लिश की थी, लेकिन वो कौन सा बुक है जिसको उन्होंने साउथ अफ्रीका में रहते दौरान पब्लिश की थी, वो था इंडियन ओपिनियन, ठीक है। इंडियन ओपिनियन को उन्होंने किया था क्योंकि वहाँ साउथ अफ्रीका में जितने सारे इंडियंस थे या फिर जितने सारे लोग थे जो कि अफ्रीकन पीपल थे, काले पीपल थे, उनके साथ बहुत गलत हो रहा था, ठीक है। बहुत सारे जैसे कि उनको कुली कहा जाता था, इंडिया वाले जितने भी वहाँ रहते थे, ठीक है। इसके अलावा उनको रात में नौ बजे के बाद आने की जो है उसमें पाबंदी थी, और अगर कहीं ट्रेन के पहले वह दूसरे डिब्बे में वो नहीं बैठ पा रहे थे तो उनको रहने के लिए भी बहुत बुरा एनवायरनमेंट दिया जाता था। तो इतने सारे जो है गलत हो रही थी उनके लिए, तो उन्होंने आवाज़ उठाई थी और अंग्रेज़ों के खिलाफ उन्होंने इसी पेपर में, इसी बुक में उन्होंने पब्लिश की थी कि अंग्रेज लोग कितना कुछ गलत कर रहे हैं लोगों के साथ, ठीक है। तो वो पत्रिका थी इंडियन ओपिनियन, ओके, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, who is regarded Gandhi ji as his political guru? ठीक है, जो पॉलिटिकल गुरु थे गांधी जी के वो कौन थे, ठीक है। तो वो गोपाल कृष्ण गोखले जी थे जो साउथ अफ्रीका भी गए थे नाइनटीन ट्वेल्व में गांधी जी से मिलने के लिए, और ये उनके पॉलिटिकल गुरु थे। उन्हीं के ही कहने के मुताबिक अब उन्नीस सौ पंद्रह में जब वापस आए इंडिया गांधी जी, तो वो फिर राजनीति से थोड़ा दूर चले गए थे, ठीक है। तो पॉलिटिकल गुरु थे वो गोपाल कृष्ण गोखले जी। आगे बढ़ते हैं, Adolf Hitler was from which country? Adolf Hitler कौन से कंट्री के हैं? तो वो जर्मनी के थे, ठीक है। उन्होंने नेताजी के बारे में कहा था कि ये जो हैं इंडिया के नेता हैं, ठीक है। तो एडोल्फ हिटलर को याद रखिएगा, जर्मनी। सिक्सटी नंबर का प्रश्न है, हु बिल्ट शांति निकेतन? ठीक है, शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? तो शांति निकेतन की स्थापना की थी रविंद्रनाथ टैगोर जी ने, ठीक है, याद रखिएगा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो हमने डिस्कस किया टॉप थर्टी क्वेश्चंस जो कि हमने थर्टी से किया था सिक्सटी तक, थर्टी वन क्वेश्चन हमने डिस्कस किए हैं। इससे इसके पहले पार्ट में हम वन से लेकर के थर्टी डिस्कस कर चुके हैं जो कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं। आपके जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। अगर आपने हमारे वो सारे पार्ट्स को नहीं देखा है तो आप प्लीज़ एक बार आई बटन को क्लिक कर दीजिए, वहाँ से आपको सारे playlist मिल जाएंगे जिससे आप पीछे के सारे क्लासेस देख सकते हो, ठीक है। अगर पहली बार आप हमारे चैनल पे हो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करिएगा। अगर ये क्लासेस आपको हेल्पफुल लगते हैं, अच्छे लगते हैं तो इसको लाइक करिएगा। धन्यवाद।